नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। केंद्र सरकार ने केरल के भूस्खलन प्रभावित वायनाड के 13 गांवों समेत छह राज्यों में फैले पश्चिमी घाट के 56,800 वर्ग किलोमीटर से अधिक क्षेत्र को पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील क्षेत्र यानी ESA घोषित करने के लिए पांचवी मसौदा अधिसूचना जारी कर दी है तथा 60 दिन के भीतर सुझाव और आपत्तियां आमंत्रित की हैं। हम आपको बता दें कि केरल और अन्य जगहों के वैज्ञानिक इस आपदा के लिए वन क्षेत्र में कमी, पर्यावरण के लिहाज से संवेदनशील इलाकों में खनन और जलवायु परिवर्तन के घातक मिश्रण को जिम्मेदार मानते हैं। मसौदा अधिसूचना में केरल के नौ हज़ार नौ सौ तिरानवे दशमलव सात वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील घोषित करने का प्रस्ताव है, जिसमें भूस्खलन प्रभावित जिले की दो तालुकाओं के तेरह गांव शामिल हैं। ये गांव हैं मनंतावड़ी तालुका में पेरिया, थिरुनेल्ली, थोंडरनाड, थ्रिसिलरी, किंदगनाड और नूलपुझा और वैथिरी तालुका में अचूर्नम, चुंडेल, कोटापड्डी, कुन्नाथीदवका, पोजुथाना, थारियोड और वेल्लारी माला। हम आपको बता दें कि 30 जुलाई को हुए भूस्खलन ने वैथिरी तालुका के मुंडक्कई, चूरलमाला और अट्टामाला गांवों को प्रभावित किया था, जिनका मसौदा अधिसूचना में उल्लेख नहीं है। अधिसूचना में कुल मिलाकर छप्पन हजार आठ सौ पच्चीस दशमलव सात वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील घोषित करने का प्रस्ताव है, जिसमें गुजरात में चार सौ उनचास वर्ग किलोमीटर, महाराष्ट्र में सत्रह हजार तीन सौ चालीस वर्ग किलोमीटर, गोवा में चौदह सौ इकसठ वर्ग किलोमीटर, karnataka में बीस हजार छः सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर, तमिलनाडु में छः हजार नौ सौ चौदह वर्ग किलोमीटर और केरल में नौ हजार नौ सौ तिरानवे दशमलव सात वर्ग किलोमीटर क्षेत्र शामिल है। इस संबंध में एक अधिकारी ने बताया है कि नवीनतम मसौदा बहुत अधिक विस्तृत है और कुल क्षेत्रफल के संदर्भ में कोई बड़ा बदलाव नहीं है। उन्होंने कहा, हमें उम्मीद है कि इसे अंततः अधिसूचित कर दिया जाएगा। पर्यावरण मंत्रालय ने 10 मार्च 2014 से अब तक छह मसौदा अधिसूचनाएं जारी की हैं, जिनमें 31 जुलाई को जारी की गई अधिसूचना भी शामिल है, लेकिन राज्यों की आपत्तियों के कारण अंतिम अधिसूचना लंबित है। हम आपको बता दें कि ताजा मसौदा अधिसूचना के अनुसार अप्रैल 2022 में समाधान खोजने के लिए गठित एक विशेषज्ञ समिति ने जुलाई 2022 से 9 बैठकें की हैं, जिसमें राज्यों से विभिन्न आपत्तियां, टिप्पणियां और सुझाव प्राप्त हुए। मसौदा अधिसूचना में रेत खनन समेत सभी तरह की खनन गतिविधियों पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने का सुझाव दिया गया है। इसमें कहा गया है कि मौजूदा खदानों को अंतिम अधिसूचना जारी होने की तारीख से 5 वर्षों के भीतर या मौजूदा खनन पट्टे की समाप्ति पर जो भी पहले हो चरणबद्ध तरीके से बंद कर दिया जाएगा। इसमें नई ताप विद्युत परियोजनाओं पर भी रोक लगाई गई है। इसमें कहा गया है कि मौजूदा परियोजनाएं चालू रह सकती हैं, लेकिन विस्तार की अनुमति नहीं होगी।
मौजूदा इमारतों की मरम्मत को छोड़कर बड़े पैमाने पर निर्माण परियोजनाओं और टाउनशिप पर भी रोक लगाने का प्रस्ताव है। अधिसूचना में कहा गया है कि 20,000 वर्ग मीटर और उससे अधिक के निर्मित क्षेत्र के साथ भवन और निर्माण की सभी नई और विस्तारित परियोजनाएं और 50 हेक्टेयर और उससे अधिक क्षेत्र या 1,50,000 वर्ग मीटर और उससे अधिक के निर्मित क्षेत्र के साथ सभी नई और विस्तारित टाउनशिप और क्षेत्र विकास परियोजनाएं प्रतिबंधित होंगी। इसमें कहा गया है कि पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र में मौजूदा आवासीय मकानों की मरम्मत, विस्तार या नवीनीकरण पर मौजूदा कानूनों और विनियमों के अनुसार कोई प्रतिबंध नहीं होगा। हम आपको बता दें कि वर्ष 2010 में केंद्र ने पारिस्थितिकी विज्ञानी माधव गाडगिल के नेतृत्व में पश्चिमी घाट पारिस्थितिकी विशेषज्ञ समिति का गठन किया था ताकि पश्चिमी घाट पर जनसंख्या दबाव, जलवायु परिवर्तन और विकास गतिविधियों के प्रभाव का अध्ययन किया जा सके। समिति ने 2011 में सिफारिश की थी कि पूरी पर्वत श्रृंखला को ESA घोषित किया जाए और उनकी पारिस्थितिकी संवेदनशीलता के आधार पर तीन पारिस्थितिक रूप से संवेदनशील क्षेत्रों में विभाजित किया जाए। वर्ष 2013 में केंद्र ने पश्चिमी घाट के पारिस्थितिक संरक्षण और सतत विकास के लिए उपायों का अध्ययन करने और सिफारिश करने के लिए रॉकेट वैज्ञानिक के कस्तूरीरंगन के नेतृत्व में एक उच्च स्तरीय कार्य समूह का गठन किया था। इस समूह ने पश्चिमी घाट के सैंतीस प्रतिशत हिस्से, जो उनसठ हजार नौ सौ चालीस वर्ग किलोमीटर में फैला है, को पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील बताया था।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।